नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि के महाराशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है।
दोस्तों, आज का स्थिति आपके लिए बेहतरीन परिस्थितियां बना रही है। अपना ध्यान व्यर्थ की गतिविधियों से हटाकर महत्वपूर्ण कार्यों की तरफ केंद्रित करें, आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। आप अपने मेहनत और योग्यता से निश्चित ही सफलता हासिल करेंगे। किसी नई योजनाओं पर भी कार्य शुरू होगा। दिन अच्छे से बीतेगा। विचारों में स्थिरता और मजबूती रहने से आप अपने काम को अच्छी तरह कर पाएंगे। विद्यार्थियों को भी प्रतिस्पर्धा संबंधी कार्य में अपने प्रयासों के अनुकूल परिणाम मिलने वाले हैं। सामाजिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। दोस्तों, कुछ नए संपर्क स्रोत बनेंगे जो कि आपके लिए आर्थिक रूप से बहुत ही फायदेमंद रहेंगे। हालांकि आज किसी खास कार्य में सफलता पाने के लिए बहुत अधिक परिश्रम की जरूरत है, परंतु आपको अवश्य कामयाबी मिलेगी। तो माँ लक्ष्मी की कृपा से आज कोई रुका हुआ काम अचानक ही बन सकता है, जिसकी वजह से विजय हासिल करने जैसी फीलिंग रहेगी। सामाजिक और धार्मिक गतिविधियों की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा। उधार दिए हुए पैसे की वसूली करने के लिए समय आपके लिए पक्ष में है। दोस्तों, ध्यान रहे कि दूसरों के मामले में हस्तक्षेप करने की बजाय अपने कार्य में ही ध्यान दें, वरना आपके हाथ से कोई लक्ष्य निकल भी सकता है। आज का दिन आपके लिए अनुकूल स्थिति बनी हुई है। इस समय अनुकूलता का अधिक से अधिक लाभ उठाने की कोशिश करें। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग अपनी योग्यता द्वारा कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल कर सकते हैं। आगे प्रबल रहेगा। यथासंभव कार्य पूरा होने से मनोबल में वृद्धि होगी। वार्तालाप के माध्यम से किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा। इसके साथ महिलाएं अपने क्षेत्र में वर्चस्व हासिल करेगी। तो आज का दिन खासतौर पर महिलाओं के लिए उपलब्धि वाला है। कई नई जानकारियां और अनुभव भी सीखने को मिलेंगे। रुके हुए कार्यों में गति आएगी। किसी पॉलिसी अथवा प्रॉपर्टी आदि में निवेश करना उचित रहेगा। इस दिन बेहतरीन व्यतीत होगा। आपका कोई सपना साकार होने वाला है। सिर्फ उसे हासिल करने के लिए आत्मविश्वास और मेहनत की जरूरत है। विद्यार्थियों को प्रतियोगिता संबंधी परीक्षा में बेहतरीन परिणाम मिलेंगे। इसका दिन परिवारजनों के साथ बहुत ही सुकून भरा व्यतीत होगा।
आपकी सकारात्मक और संतुलित सोच आपको योजनाबद्ध तरीके से कार्य संपन्न करने में मदद करेगी। सामाजिक गतिविधियों में भी आपका उचित योगदान बना रहेगा। इनके साथ ही साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। ध्यान रखें कि आलस और तनाव जैसी स्थिति आपके कार्य में बाधाएं डाल सकती है। अपने बोलचाल का लिहाजा नर्म रखें। गलत शब्दों के प्रयोग से संबंध खराब हो सकते हैं। किसी प्रकार की दुविधा की स्थिति में अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपके लिए उचित रहेगी। परिचित लोगों से मेल मुलाकात करते समय अपने सीक्रेट बातें शेयर न करें, कोई धोखा हो सकता है।
वाहन सावधानी से चलाएं तथा किसी भी प्रकार के गैर कानूनी कार्यों में रुचि न लें। दोस्तों, नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से एक निश्चित दूरी बनाकर रखें। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग अपने पढ़ाई तथा करियर को लेकर सजग रहें, अन्यथा आपके मान सम्मान पर भी आंच आ सकती है। इनकम के साथ साथ खर्चे की भी अधिकता बनी रहेगी। बजट का ध्यान रखना जरूरी है। भावुकता और उदारता आपकी सबसे बड़ी कमजोरी है, इन पर विजय हासिल करें। दोस्तों, अचानक घर में मेहमानों के आगमन से कुछ महत्वपूर्ण कार्यों में अवरोध आएगा तथा खर्चे की अधिकता रहेगी। अपने व्यवहार में लचीलापन रखना जरूरी है, इसलिए थोड़ा सा विनम्र रहें। समय रहते अपनी गलतियों को सुधारने का प्रयास करें, जिसके कारण आपको राहत मिलेगी। कई मामलों में धैर्य से काम लेने की जरूरत है। दोस्तों, बिना वजह किसी के साथ वाद विवाद में ना उलझें, आप किसी धर्म संकट में भी फंस सकते हैं। घर की महिलाएं आपसी संबंधों में मधुर बनाकर रखें। दोस्तों, आलस को अपने ऊपर हावी ना होने दें, इस वजह से आपके महत्वपूर्ण काम अधूरे भी रह सकते हैं। किसी की गलती सलाह और संगति की वजह से आपकी मानहानि होने की आशंका है। दोस्तों, अपने गुस्से और आवेश पर काबू रखें, क्योंकि गुस्सा आदमी को कभी आगे नहीं बढ़ने देता है। इसलिए दोस्तों, गुस्सा पर काबू रखें, आप निश्चित ही आगे कामयाबी करेंगे। और दोस्तों, धैर्य और संयम से काम लें, आपको अवश्य सफलता मिलेगी। दोस्तों, व्यवसाय में कार्यस्थल पर लंबित पड़ी हुई योजनाओं को क्रियान्वित करने का अनुकूल समय है। व्यवसायिक कार्य योजना सफल होगी, मेहनत ज्यादा करनी पड़ सकती है। नौकरी में कार्यभार की अधिकता की वजह से थकान रहेगी, साथ ही आपके प्रमोशन के चांस बढ़ेंगे। दोस्तों, किसी भी तरह का व्यवसायिक निवेश करने के लिए समय प्रतिकूल है। हालांकि व्यवसाय में दैनिक कार्य को आसानी से पूर्ण करेंगे, अधिक बेहतर मौके मिलेंगे। दोस्तों, सरकारी नौकरी में अधिकारियों के साथ और अधिक शालीनता बनाकर रखें। व्यवसाय संबंधी नई योजनाओं पर अमल करने के लिए समय अनुकूल है। साझेदारी संबंधी बिजनेस प्रगति करेंगे। इस समय आपको बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। नौकरी में अधिकारियों से बहस में न उलझें। दोस्तों, व्यवसायिक गतिविधियों से संबंधित किसी काम में अधिकारी से मुलाकात फायदेमंद हो सकती है। सभी काम समय पर पूरे हो जाएंगे। विस्तार संबंधी योजनाओं को शुरू करने के लिए उचित समय है। नौकरी में छोटी मोटी परेशानियां रहेगी, लेकिन उनका हल भी निकाल लेंगे।
बिजनेस में रुकावटें आएगी, लेकिन आप अपनी बुद्धि बल और चतुराई से समस्या का हल भी निकाल लेंगे। किसी परिचित के जरिए बड़ा ऑर्डर मिल सकता है, परंतु व्यावसायिक प्रतिस्पर्धा में आगे बढ़ने के लिए आपको बहुत अधिक मेहनत की भी जरूरत है। दोस्तों, प्रतिद्वंदियों की गतिविधियों को लापरवाही में न लें। व्यावसायिक प्रतिस्पर्धा में आपकी कड़ी मेहनत की जरूरत है। हालांकि आय के स्रोत बढ़ेगी, नौकरी में आपका कोई टारगेट आसानी से हल होने की संभावना है। दोस्तों, आपके लव लाइफ में घर का वातावरण सुख शांति से परिपूर्ण होगा। पति पत्नी के बीच भी उचित तालमेल रहेगा। घर परिवार में सौहार्दपूर्ण वातावरण बना रहेगा। विवाह योग्य लोगों के लिए उचित रिश्ता आने से सुखनामा वातावरण रहेगा। पारिवारिक लोगों के साथ आनंद और उल्लासपूर्ण समय व्यतीत होगा। लव पार्टनर के साथ डेटिंग पर जाने का अवसर मिलेंगे। पारिवारिक वातावरण सुखनामा बना रहेगा। पति पत्नी आपसी सामंजस्य द्वारा घर की व्यवस्था को उचित बनाकर रखेंगे। प्रेम संबंध में धोखा या विश्वासघात हो सकता है। दोस्तों, घर में सुख शांतिपूर्ण वातावरण रहेगा, परंतु प्रेम संबंधों में मर्यादा और संयम रखना बहुत जरूरी है। पति पत्नी के बीच खट्टी मीठी नोक झोंक रहेगी। घर का माहौल व्यवस्थित तथा सुखनामा बना रहेगा, परंतु बेहतर संबंधों से दूर रहना जरूरी है। आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो आयुर्वेदिक घरेलू चीजों का अपने आहार में शामिल करें। इससे आप स्वयं को ऊर्जा और स्फूर्ति से परिपूर्ण महसूस करेंगे। स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लापरवाही में न लें। नियमित योग और व्यायाम करना जरूरी है। इससे आपका शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। दोस्तों, यदि आपके घुटनों और जोड़ों में कोई दिक्कत है तो वहां पे परेशानी हो सकते हैं। इसमें स्वास्थ्य संबंधी किसी भी प्रकार की लापरवाही करना गलत साबित होगा। मौसम के बदलाव का असर स्वास्थ्य पर भी पड़ेगा। आलस और सुस्ती भरा दिन रहेगा। गैस और कब्ज को दूर करने के लिए सुपाच्य खान पान लें। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही रखना उचित नहीं है। स्वास्थ्य संबंधी छोटी मोटी परेशानियां रहेगी। अपनी व्यवस्थित दिनचर्या रखकर आप स्वस्थ रख सकते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में।
विवाहित स्त्रियों को लाल रंग युक्त श्रृंगार की चीजें जैसे चूड़ियां, साड़ी, सिंदूर, कुमकुम आदि का दान दें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। इतना ही नहीं, जीवन की सभी परेशानी दूर होती है। दोस्तों, शुक्रवार के दिन गरीब और जरूरतमंद व्यक्ति को पुराने किताबें या पुराने जूते आदि देने से बिगड़ी किस्मत बनती है। दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक चार है।
दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।